HELLO FRIENDS, मेरा नाम RAJESH KUMAR और मैं स्वागत करता हूं आपका। फ्रेंड्स, जैसा कि मैं बता दूं आपको कि pan card आधार कार्ड के साथ लिंक करना अनिवार्य हो गया है। वो भी 31 मार्च 2019 तक आपको किसी भी हाल में आपको लिंक करा लेना, अन्यथा आपका पैन इनवैलिड हो जाएगा और किसी भी तरह का कोई काम नहीं करेगा। इसलिए इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप घर बैठे अपने कंप्यूटर या लैपटॉप के सहायता से पैन कार्ड को आधार से लिंक कैसे करें। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, नीचे दिए गए लाल बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करिए और बगल में बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को ऑन करिए ताकि जब भी हम नया वीडियो अपलोड करूँ तो वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपकी तक पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप किसी भी ब्राउज़र को ओपन करिए। ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपको टाइप करना है www.incometaxindiaefiling.gov.in। ये लिख के आपको सर्च करना और सर्च करने के बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं e filing home page income tax department government of India. आपको फर्स्ट वाला लिंक पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ से इसको क्लोज करिए। क्लोज करने के बाद आप यहाँ पे एक 31 मार्च 2019 ये ई फाइलिंग की तरफ से यहाँ पे शो कर रहा है कि 31 मार्च 2019 के पहले आपको आधार कार्ड पैन कार्ड को आधार के साथ लिंक करना है। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ पे लिंक आधार पर जाना है। लिंक आधार पर जाने के बाद आपको यहाँ पे जो भी आपका पैन कार्ड का जो भी नंबर है, जो परमानेंट नंबर है, वो नंबर आप यहाँ पे डालें। उसके बाद यहाँ पे आधार नंबर डालें, आपका जो भी आधार नंबर है। उसके बाद आपका आधार कार्ड में जो भी आपका नाम है वो नाम आप यहाँ पे डालें। उसके बाद यहाँ पे क्या बता रहा है, I have only year of birth in Aadhaar card. यानी कि जैसे कि पहले क्या होता था कि किसी किसी के आधार कार्ड में सिर्फ डेट ऑफ बर्थ की जगह में सिर्फ only for year of birth रहता था, यानी कि लास्ट का ईयर ऑफ बर्थ रहता था। उसके लिए यहाँ पे एस करना है। और जिसका यानी कि डेट ऑफ बर्थ यानी कि पूरा है, जैसे कि 4/1/1993 95 जो भी है, यानी कि उस तरीके से आपका है तो आप यहाँ पे टिक ना करें। अन्यथा यदि आपका सिर्फ मात्र ईयर ऑफ बर्थ है लास्ट में तो आपको यहाँ पे चेक बॉक्स पर टिक करना है। यहाँ पे टिक करने के बाद आपको यहाँ पे I agree to validate, इसके बाद आपको I agree करना है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे आपको इमेज टाइप करना है, उसके बाद से आप यहाँ पे लिंक आधार पे क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पे मेरा देखिए क्या बता रहा है, your PAN is already link to the given Aadhaar number, यानी कि आप पहले कर चुके थे इसलिए ऐसा ये बता रहा है। और PAN is already link to the given Aadhaar number, यानी कि बता रहे कि आपका आधार नंबर के साथ आपका पैन कार्ड ऑलरेडी लिंक है, यानी कि इस आधार नंबर के साथ आपका पैन लिंक है। और आपको यदि इसका मतलब स्टेटस जानना है कि आपका लिंक हुआ है या नहीं, और आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। Click here to view the status if you have already submitted link Aadhaar request, यहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स बस इस वीडियो में इतना ही। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।